हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar Police Constable भर्ती 2020-21 डेली मैं स्टडी प्लान देता हूँ। ये पंद्रहवें दिन का जो स्टडी प्लान मैं आपको दिया था उसका टेस्ट कंडक्ट करा रहा हूँ। मैं भी देखूँ कि कितने अच्छे तरीका से आप पढ़ाई करते हैं। ये टेस्ट आप सभी लोगों को लगाना है और सभी क्वेश्चन देखना है और लास्ट में ये बताना है कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। जो भी मैं क्वेश्चन बताता हूँ बहुत महत्वपूर्ण होता है। डायरेक्ट आप एग्जाम हॉल में इस क्वेश्चन को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इतिहास में मैं आपको गुप्त वंश पढ़ने के लिए दिया था। सबसे पहला वही आ गया कि गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे या कौन था गुप्त वंश। तो सबसे पहले इनके संस्थापक का नाम याद रखिएगा, श्रीगुप्त था। कौन था? श्रीगुप्त था। ठीक, गुप्त वंश से रिलेटेड पक्का क्वेश्चन पूछा जाता है एक से दो, इस बात को ध्यान में रखिएगा। अगला है कि गुप्त वंश के किस शासक ने सर्वप्रथम महाधिराज की उपाधि धारण की थी? महाधिराज की उपाधि धारण की थी गुप्त वंश के कौन से सर्वप्रथम शासक थे, ये पूछ रहा है। तो इनका नाम क्या था? तो इनका नाम था चंद्रगुप्त प्रथम। चंद्रगुप्त प्रथम नाम था, ये याद रखिएगा। दूसरे के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, चंद्रगुप्त। ठीक, आगे चलते हैं। यहाँ पर देखिए गुप्त वंश से रिलेटेड कुछ फैक्चुअल मैं आपको बता देता हूँ जो कि बार बार एग्जाम में आता है। जैसे गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? तो श्रीगुप्त थे। वैसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि श्रीगुप्त के उत्तराधिकारी कौन हुए थे? तो घटोत्कच हुए थे। और उससे उसके बाद जो आए थे ये चंद्रगुप्त प्रथम आए थे। और चंद्रगुप्त प्रथम बहुत ही प्रतापी राजा माने जाते हैं, प्रथम सम्राट राजा माने जाते हैं। ठीक, महान प्रथम महान सम्राट ये माने जाते हैं गुप्त वंश में। और इन्हें इन्होंने शादी किससे किया था? तो लिच्छवी के राजकुमारी कुमारी देवी से इन्होंने शादी किया था। और इन्होंने एक उपाधि भी धारण की थी, कौन? तो महा महाराज धीराज की, महाराज धीराज की उपाधि इन्होंने सर्वप्रथम धारण की थी। गुप्त वंश, देखिए गुप्त संवत, गुप्त संवत की भी शुरुआत चंद्रगुप्त प्रथम ने ही की थी, यह भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। चंद्रगुप्त प्रथम के उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त हुए। और समुद्रगुप्त ध्यान रखिएगा, इन्हें आपको नेपोलियन बोला जाता है, भारत का नेपोलियन। ठीक, क्यों बोला जाता है? तो इन्होंने आर्यावर्त के नौ शासक और दक्षिणावर्त जो साउथ में है, दक्षिणावर्त के बारह शासक को पराजित किया था, इसलिए इन्हें भारत का नेपोलियन बोला जाता है। इनके दरबार में एक हरिसेन नामक कवि भी थे जिन्होंने इलाहाबाद के प्रशस्ति अभिलेख की रचना की थी। यह भी याद रखिएगा, पूछ सकता है इलाहाबाद के प्रशस्ति अभिलेख जो है इसकी रचना किसने की थी? तो हरिसेन। किसके दरबारी कवि थे हरिसेन? तो समुद्रगुप्त के। समुद्रगुप्त विष्णु के उपासक थे, ये कैसे पता चला है? तो इनका जो सिक्का है उस पर बीड़ा बजाते वादन करते हुए आपको चित्र दिखाया गया है इनके सिक्के पर, ये याद रखिएगा। अब देखिए समुद्रगुप्त ने विक्रम विक्रम के उपाधि धारण की थी, यहाँ पर देख सकते हैं विक्रम के उपाधि धारण की थी। इन्हें कविराज भी कहा जाता है। बहुत VVI Question है, कविराज किसे बोला जाता है? तो समुद्रगुप्त को, ये याद रखिएगा। समुद्रगुप्त के उत्तराधिकारी यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको चंद्रगुप्त द्वितीय हुए, मौर्य नहीं, यहाँ पर चंद्रगुप्त द्वितीय होगा, माफ कीजिएगा, यहाँ पर चंद्रगुप्त द्वितीय हुए। ठीक, ये राजगद्दी पर बैठे। और इनके आप देख सकते हैं कि चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में चीनी बौद्ध यात्री कौन आए थे? तो फहियान आए थे, भारत यात्रा करने के लिए फहियान आए थे। और शकों के विजय के उपलक्ष्य में चंद्रगुप्त द्वितीय ने चांदी के सिक्के जारी किए थे। तो ये पूछ सकता है कि शकों के विजय के उपलक्ष्य में कौन से शासक ने चांदी के सिक्के जारी किए थे? तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने जारी किए थे। नालंदा आपको जो विश्वविद्यालय है इसकी स्थापना किसे कौन ने कराया था? तो ये कुमार गुप्त ने कराया था। ठीक, तो गुप्त वंश से बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है। जो गिरनार में, गिरनार पर्वत पर सुदर्शन सील है, झील है माफ कीजिएगा, उसका पुनरुद्धार कौन कराया था? तो ये स्कंदगुप्त थे। ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ लेता है, बहुत VVI है।
अंतिम गुप्त शासक कौन थे? तो विष्णुगुप्त थे। तो ये जो भी मैं आपको बता रहा हूँ ये आपको बस देखते चलना है, ठीक। यहाँ पर देखिए, पुलिस विभाग के साधारण कर्मचारियों को चाट और भाट कहा जाता है। जो पुलिस विभाग के साधारण कर्मचारी थे उन्हें चाट और भाट कहा जाता था। और प्रशासन के सबसे छोटी इकाई ग्राम था और ग्राम प्रशासन द्वारा आपको ग्राम सभा द्वारा संचालित होता था ग्राम का प्रशासन, और इसके मुखिया को ग्रामिक कहा जाता था, ठीक। और अन्य जो सदस्य इसके होते थे उन्हें सहतर कहा जाता था, ये याद रखिएगा। ग्राम सम, ग्राम समूहों की इकाई आपको छोटी इकाई को पेट कहा जाता था, जो ग्राम मिलकर पेट बनाते थे, ये याद रखिएगा। गुप्त देखिए, गुप्त राजाओं ने सब, सबसे ज्यादा स्वर्ण मुद्राएं जारी की है। अगर पूछे कि सबसे शुद्ध तो कुषाण हो जाता है, सबसे पहले यूनानी आपको, आपको इंडो यूनानी हो जाता है, ठीक। लेकिन सबसे पहले ये पूछे कि आपको सबसे ज्यादा गुप्त को स्वर्ण के सिक्का किसने जारी किया था, तो गुप्त आपको ये याद रखिएगा ये। और इनको जी इनके स्वर्ण की जो मुद्रा होती है उन्हें क्या बोला जाता है, दिनार बोला जाता है, ये भी याद रखिएगा। तो ऐसे क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, ठीक। बाकी मैं आपको नोट्स शेयर कर देता हूँ, वहां से भी आप देख सकते हैं। ये देख लीजिए, यहाँ से पूछ सकता है कि आर्यभट्ट ने आर्यभट्टीय और सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ लिखे। इसी ने सर्वप्रथम बताया कि पृथ्वी सूरज के चारों ओर क्या करती है, घूमती है, ये आर्यभट्ट ने बताया था, ये याद रखिएगा। गुप्त काल में चांदी के सिक्के को क्या कहा जाता था, तो रुपया कहा जाता था, रुपया का, चांदी के सिक्के को, ये याद रखिएगा। मंदिर बनाने की जो कला है ये गुप्त काल में ही आया था, ये भी याद रखिए, क्वेश्चन पूछ सकता है। और ये बहुत VVI Question है कि सांस्कृतिक उपलब्धियों के कारण गुप्त काल को भारतीय इतिहास का क्या बोला जाता है, स्वर्णयुग बोला जाता है, ये सब याद रखिए। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, क्वेश्चन नंबर तीसरा जो भी नोट्स था गुप्त काल से रिलेटेड मैंने आपको करा दिया। क्वेश्चन नंबर तीसरा आपके सामने है, लगाइए क्वेश्चन नंबर तीसरा को कि गुप्त गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में ऐसा व्यक्ति कौन जो कि एक महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था, ठीक, महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था, ये आपको आर्यभट्ट याद होना चाहिए। थ्री के आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है कि इतिहासकार बी ए स्मिथ ने किसकी विजयों से प्रभावित होकर भारत का नेपोलियन कहकर पुकारा। तो आपको पता है कि भारत के नेपोलियन किसे कहा जाता है, तो ये समुद्रगुप्त को कहा जाता है, क्योंकि क्योंकि इन्होंने आर्यावर्त के नौ शासक नौ शासक को और आपको दक्षिणावर्त के बारह शासक को पराजित किए थे, इसीलिए तो फोर के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हुणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका। हुणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका, ये कौन से राजा थे, ये आपको गुप्त वंश के बताना है। तो इस, इनका नाम था स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त था, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि गुप्त स्थापत्य कला का सर्वोत्तम कृष्ण मंदिर निम्न में से कौन है। गुप्त स्थापत्य कला का सबसे उत्कृष्ट मंदिर जो माना जाता है या सर्वोत्तम उत्कृष्ट मंदिर जो माना जाता है, ये यूपी में स्थित देवगढ़ के दशा अवतार मंदिर को माना जाता है, ये याद रखिएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि तांबे के सिक्के जारी करने वाला पहला गुप्त शासक कौन था। जो तांबा का शीशक आपको तांबे का जो आपको सिक्का जारी किया था, माफ कीजिएगा सिक्का जारी किया था, वो पहला गुप्त शासक कौन था, ये आपके सामने ऑप्शन है, बताइए, ठीक। तो तांबे के सिक्के जारी करने वाले जो शासक थे इनका नाम था रामगुप्त, रामगुप्त था, ठीक। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट है कि गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के कहलाते थे। तो गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के क्या कहलाते थे, तो रूपक कहलाते थे, रूपक, रूपक। रुपया किसने जारी किया था, रुपया, तो ये शेरशाह सूरी ने जारी किया था। मध्यकालीन आप इतिहास पढ़िएगा तो उसमें आपको पढ़ने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखिए कि विश्व हाँ, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि विश्व में महाद्वीपों की कुल संख्या कितनी है? आप देखिएगा पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में महाद्वीपों की कुल संख्या सात है, ठीक, ये याद रखिएगा। महाद्वीपों की कुल संख्या सात है, जिसमें सबसे बड़ा महाद्वीप जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों के हिसाब से एशिया महाद्वीप है और हमारा भारत भी एशिया महाद्वीप में ही पड़ता है, ये याद रखिएगा। यहाँ पर सातों महाद्वीप का नाम देख लीजिए, अफ्रीका यहाँ हुआ, अंटार्कटिका हुआ, एशिया हुआ, ऑस्ट्रेलिया हुआ, जिसे ओशनिया भी कहा जाता है, यूरोप आपको यहाँ पर देखिए उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका, ठीक, ये सातों महाद्वीप हुए, ये याद रखिए। क्वेश्चन नंबर दस है कि किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? यहाँ ऑलवेज बर्फ जमा रहता है, इसी कारण से इन्हें श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। तो ये आप देखिएगा इस आपको स्थित है कौन से, अंटार्कटिका है, और यहीं पर आप देखिएगा इसे श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है, ठीक। तो दस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि निम्नलिखित में कौन सा एक द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है, ये कौन सा है? तो ये आपको जान सकते हैं सबसे छोटा महाद्वीप यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, इसे क्या बोला जाता है? तो द्वीपीय महाद्वीप के नाम से भी ये जाना जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह है कि यूरोप महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी है। यूरोप महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है, ये आपको बताना है। या रूस का भी ये सबसे लंबी नदी कहलाती है, ये वोल्गा नदी है। कौन सी नदी है? वोल्गा नदी है, ठीक। ये सब क्वेश्चन पूछता है तो आराम से लगाइएगा। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गंगा नदी है, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह है कि अफ्रीका महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी। तो अफ्रीका महाद्वीप में जो प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी है वो विश्व का भी सबसे बड़ी लंबी नदी है, ये याद रखिएगा। आप समझ गए होंगे कौन सी नदी के बारे में हम बात कर रहे हैं। विक्टोरिया झील से निकलती है, ये कौन है? तो ये नील नदी है, ये विश्व की भी सबसे लंबी नदी है। और अगर चौड़ाई के हिसाब से देखा जाए विश्व की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? तो अमेजन नदी हो जाएगी, वो दक्षिणी अमेरिका से निकलती है। आगे चलते हैं, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन है? तो उत्तरी महा, अमेरिका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन है? ये आपके देखिए आपके सामने सभी ऑप्शन है। तो उत्तरी अमेरिका जो है ये महाद्वीप जो है इसके सबसे लंबी नदी जो है ये मिसिसिपी मिसौरी है, मिसिसिपी मिसौरी इसका नाम है, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, निम्न में से किस देश की तटीय रेखा विश्व में सबसे लंबी है? अब देखिए ये ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि दक्षिणी अमेरिका की सबसे लंबी नदी कौन है, तो ये अमेजन हो जाएगी, ये याद रखिएगा। अब देखिए निम्न में से किस देश की तटीय रेखा विश्व के सबसे लंबी है, ये आपको बताना है। तो विश्व के सबसे तटीय रेखा की अगर देखा जाए तो ये कनाडा का सबसे लंबा है, ये याद रखिएगा कनाडा का लंबा है। और यहाँ भारत में अगर पूछे कि कौन सा राज्य की तटीय रेखा आपको सबसे लंबी है, ठीक, तो ये हो जाएगा गुजरात, उसके बाद आंध्र प्रदेश का नाम आता है, ठीक। आगे चलते क्वेश्चन नंबर आपको सोलह है कि दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के सर्वोच्च पर्वत शिखर है। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सी है, ये आपको बताना है। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के जो सर्वोच्च पर्वत शिखर है इसको बताया जाता है, ये कौन सा है? तो माउंट एंकागुआ, माउंट एकांगुआ है, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा हुआ है, रिपीटेड क्वेश्चन बार बार पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? जापान, जापान जो है इसके सबसे बड़ा द्वीप पता है कि द्वीपों का पांच छह द्वीप मिलकर जापान के निर्माण करते हैं, जिसमें बड़े बड़े द्वीप का मैं बात करूं तो, और इसमें सबसे बड़ा अगर द्वीप बोला जाए तो होन्शु द्वीप है। कौन सा द्वीप है? होन्शु द्वीप है। उत्तर से दक्षिण, दक्षिण से उत्तर भी इसका रैंक याद कर लीजिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है। क्वेश्चन नंबर अठारह कि कौन सा द्वीप इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है?
इंडोनेशिया भी बहुत से द्वीपों से मिलकर बना है, ठीक। तो इंडोनेशिया का हृदय स्थल कौन सा कहलाता है ये आपको बताना है। तो इसे कहा जाता है जावा को। जनसंख्या यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा है जावा में भी। ये जावा को क्या कहा जाता है? इंडोनेशिया का हृदय स्थल, ठीक। तो ये अठारह के आंसर क्या हो जाएगा? इंडोनेशिया हो जाएगा। इंडोनेशिया जो है विश्व में सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी इंडोनेशिया में ही है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि विश्व के सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? विश्व के सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है ये आपको बताना है। द्वीप बताना है, महाद्वीप नहीं, ध्यान में रखिएगा। तो विश्व के सबसे बड़ा द्वीप जो है ये आपको ग्रीनलैंड पड़ता है। ग्रीनलैंड है, यहाँ पर बर्फ काफी जमा रहता है, ठीक, ये याद रखिएगा। उन्नीस का आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है कि कौन सा देश सबसे ज्यादा द्वीप समूहों से मिलकर बना है? आ गया क्वेश्चन, कौन सा देश जो है सबसे ज्यादा द्वीप समूहों से मिलकर बना है, ये आपको बताना है। देखिए इस समय तबीयत मेरा खराब चल रहा है, इसलिए मैं पूरा डिटेल्स नहीं बता पा रहा हूँ आपको, क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो मैं नहीं बना सकता, सांस फूलने लग रहा है। तो जैसे ही मैं ठीक हो जाता हूँ पूरा डिटेल्स से मैं बताता हूँ, आपको पता ही होना चाहिए। तो कौन सा देश सबसे ज़्यादा द्वीपीय समूहों से मिलकर बना है ये आपको बताना है। ये इंडोनेशिया द्वीप है। इंडोनेशिया द्वीप जो है ये सबसे ज़्यादा द्वीप समूहों से मिलकर बना है। ये हमारा पड़ोसी देश है, समुद्र से तटीय इसका रेखा मिलता है। आगे देखते हैं इक्कीस है कि सबसे छोटा महासागर कौन सा है? सबसे छोटा महासागर कौन सा है ये आपको बताना है। सबसे छोटा जो महासागर है ये याद रखिएगा, सबसे बड़ा में पूछे या सबसे गहरा में पूछे ये आपको प्रशांत महासागर हो जाता है। और अगर सबसे छोटा महासागर पूछे तो ये हो जाता है आर्कटिक महासागर। ये आपको देखिएगा तो ये उत्तर की तरफ आपको मिलेगा, एकदम बर्फ जमा हुआ क्षेत्र है, ठीक। इक्कीस के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है कि मेरियाना ट्रेंच महासागर में स्थित सबसे गहरा ट्रेंच है। जो मेरियाना ट्रेंच है ये सबसे गहरा ट्रेंच है, इसकी खाई है, ट्रेंच मीन्स खाई है। ये किस महासागर में स्थित है ये आपको बताना है। इसमें माउंट एवरेस्ट एवरेस्ट भी डूब जाएगा, इतना ये गहरा खा, खाई है, ठीक। तो ये जो हो जाएगा ये हो जाएगा प्रशांत महासागर। खाई के हिसाब से भी प्रशांत महासागर आपको बड़ा है और आपको क्षेत्रफल के हिसाब से भी प्रशांत महासागर बड़ा है, इसे ध्यान से आपको लगा लेना है, ठीक। अब प्रशांत महासागर के आकार देखिएगा, पूछ सकता है तो ये ओ आकार का है, ठीक। वहीं अटलांटिक महासागर के आकार देखिएगा तो ये इस आकार का है। वहीं हिंद महासागर के आकार देखिएगा तो ये भी आकार का होता है, ठीक। ऐसे क्वेश्चन पूछता है, या अगर अगर ऐसे क्वेश्चन पूछता है तो आपको आराम से लगा लेना है। आर्कटिक के देखिएगा तो ये डब्लू टाइप का हो जाता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस है कि क्षेत्रफल के अनुसार महासागरों के सही अवरोही क्रम बताइए। क्षेत्रफल के अनुसार महासागरों के सबसे अवरोही क्रम बताना है, ये आपके सामने ऑप्शन है, ये आपको सामने ऑप्शन मैं आपको कर देता हूँ, ध्यान से ये देख लीजिए वीडियो रोककर। तो सबसे पहले कौन सा महासागर आता है? तो सबसे पहले प्रशांत महासागर आएगा, फिर उसके बाद अटलांटिक महासागर आएगा, फिर उसके बाद हिंद महासागर आएगा और उसके बाद आर्कटिक महासागर आएगा। प्रशांत महासागर का आकार ओ टाइप का है, अटलांटिक महासागर का आकार एक एस टाइप का है, हिंद महासागर का भी कह सकते हैं और आर्कटिक के डब्लू कह सकते हैं आकार, क्योंकि पूछ सकता है तो आप लगा लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि सरगासो समुद्र किस महासागर में स्थित है? सरगैसो जो समुद्र है यह किस महासागर में स्थित है? यहाँ पर शांत जल हो जाता है, दोनों जल आकर मिल जाते हैं, ठंडे गर्म दोनों, और ये शांत हो जाता है, ठीक। ये सरगोशो समुद्र किस महासागर में मिलेंगे ये आपको बताना है।
तो सरगैशो समुद्र किस महासागर में जो समुद्र समुद्र है या महासागर भी, इसे सागर बोला जा सकता है, सरगैशो सागर भी कहीं कहीं दिया रहता है। ये किस महासागर में होता है? तो ये अटलांटिक महासागर में। कौन से? अटलांटिक। ये हो जाएगा डी यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए कि सबसे लवणीय सागर कौन सा है? सबसे खारा खारा सागर, ये सबसे लवणीय सागर कौन सा है? यहाँ पर सागर पूछ रहा है तो यहाँ पर आप लगाइएगा मृत सागर, डेड सी जिसे बोला जाता है, मृत सागर जॉर्डन और इसराइल के बॉर्डर पर, यहाँ पर आपको मृत सागर हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि भारतीय नागरिक के मौलिक अधिकार का वर्णन है। भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार से रिलेटेड मैं आपको दिया था करने के लिए, और भी अगला भी टेस्ट में मौलिक अधिकार से रिलेटेड मैं क्वेश्चन डालूंगा। भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकार का वर्णन किया गया है, यह आर्टिकल आप देखिएगा बारह से लेकर पैंतीस में। ये याद रखिएगा, जब संविधान लागू हुआ था तो उस समय सात मौलिक अधिकार थे। हमारे संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकार का वर्णन है फंडामेंटल राइट का, ये यूएसए के संविधान से लिया गया है, बिल ऑफ राइट्स से, ठीक। और इस संविधान का मैग्ना कार्टा भी बोला जाता है भाग तीन को, ये याद रखिएगा। अब जो है, अब छह मौलिक अधिकार है, क्योंकि सातवां जो मौलिक अधिकार का संपत्ति का अधिकार, उसे चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा हटाकर आर्टिकल तीन सौ ए में डाल दिया गया और उसे लीगल राइट बना दिया गया। तो अब याद रखिएगा आपके पास छह मौलिक अधिकार हैं। वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार हैं? तो वर्तमान में भारतीय नागरिकों को आपको छह मौलिक अधिकार हैं। शुरुआत जब संविधान लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, तो उस समय सात मौलिक अधिकार थे। संपत्ति के अधिकार को उन्नीस सौ अठहत्तर में चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटाकर आर्टिकल तीन सौ ए में लीगल राइट बना दिया गया, ठीक। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस के मौलिक अधिकार को लागू करने का दायित्व है, जो मौलिक अधिकार है इसको लागू करने का दायित्व किसको सौंपा गया है ये आपको बताना है। तो मौलिक अधिकार को आपको उच्च न्यायालय भी लागू कर सकता है, उच्चतम न्यायालय भी लागू कर सकता है। उच्च न्यायालय आर्टिकल दो सौ छब्बीस के तहत अगर उल्लंघन होता है तो रिट जारी करता है, और उच्च उच्चतम न्यायालय आर्टिकल बत्तीस के तहत रिट जारी होता है, मतलब कि रिट जारी करता है अगर फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि मौलिक अधिकार का निलंबन कर सकता है, जो मौलिक अधिकार है इसका निलंबन कौन कर सकता है ये आपको बताना है, क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो मौलिक अधिकार का जो निलंबन कर सकता है ये हमारे कौन कर सकते हैं? तो ये राष्ट्रपति कर सकते हैं, और उसमें बदलाव या संशोधन कौन कर सकते हैं? तो संसद करता है, ये याद रखिएगा। तो मौलिक अधिकार का निलंबन करने का अधिकार राष्ट्रपति को है। जब आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपात लागू किया जाता है तो आर्टिकल कौन कौन छोड़कर, तो आर्टिकल बीस और इक्कीस को छोड़कर सभी आपको निलंबन किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर तीस है कि संविधान के किस अनुच्छेद में कानून का समान संरक्षण प्रावधानित है? तो कानून का समान संरक्षण सबके लिए होगा, ये आर्टिकल कौन से में आपको बताया है? तो सम, समता का अधिकार आप देखिएगा आर्टिकल चौदह से लेकर अठारह तक दिया हुआ है, उसमें उसमें अनुच्छेद चौदह में यह दिया हुआ है कि कानून के समान संरक्षण, ठीक। तो तीस के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि भारत का प्रथम हाइडल पावर कौन सा है? भारत का प्रथम हाइडल पावर प्रोजेक्ट या पावर कौन सा है ये आपको बताना है।
ठीक, तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ए। यहाँ पर देखिए कर्नाटक में स्थित शिव समुद्रम जो कि कावेरी नदी पर, ये आपको कर्नाटक में आपको स्थित है, ये शिव, शिवा समुद्रम, ठीक, कावेरी नदी पर, ये भारत का प्रथम हाइडल पावर प्रोजेक्ट है। ठीक, तो ये इकतीस का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि भारत में किस प्रकार के विद्युत का सर्वाधिक उत्पादन होता है? भारत में किस प्रकार के विद्युत का, तब भी देखिएगा भारत में कोयला वाला जो विद्युत है वो ज़्यादा उत्पादन होता है, और इसमें क्या हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, किस प्रकार की विद्युत का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है, तो तापीय विद्युत का। बत्तीस का आंसर हो जाएगा ये। देखिए मैं पूरा डिटेल्स नहीं बता पा रहा हूँ क्योंकि मुझे जल्दी से खत्म करना है यह टेस्ट, काफ़ी ज़्यादा तबीयत खराब है, पर मैं सोचता हूँ कि कंटिन्यू रहूँ, और आपको पता है कि बहुत दिनों से तबीयत खराब चल रहा है, जल्दी ठीक होकर मैं आप लोगों को अच्छे से अच्छे और भी डिटेल्स बताने शुरू करूँगा। भारत में परमाणु ऊर्जा का कार्यक्रम का प्रारंभ कब से हुआ, कब से हुआ माना जाता है? तो आपको परमाणु जो ऊर्जा का कार्यक्रम है ये कब से प्रारंभ माना जाता है ये आपको बताना है। भारत में ये जो माना जाता है उन्नीस सौ अड़तालीस, और उसी समय एक आयोग का भी गठन किया गया था परमाणु ऊर्जा के लिए। ठीक, तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा डायरेक्ट। क्वेश्चन नंबर चौंतीस कि कायगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ पर स्थित है? क से कायगा और परमाणु संयंत्र पूछ रहा है कहाँ पर स्थित है, तो आपको सबसे पहले मैं आपको ऑप्शन दिखा देता हूँ। तो कैगा जो स्थित है क से कैगा, क से कर्नाटक, कर्नाटक में ये स्थित है, कैगा परमाणु संयंत्र जो है कर्नाटक में स्थित है। ठीक, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि रावत भाटा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ पर स्थित है? जो रावत भाटा परमाणु विद्युत संयंत्र है ये कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है। ये जो स्थित है ये राजस्थान में स्थित है। र से रावत भाटा, र से राजस्थान। राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से भारत के सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश। क्षेत्रफल की दृष्टि से जो राजस्थान बड़ा है, वैसे ही पूछ सकता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है, तो गोवा है। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य को पूछ सकता है भारत में कौन है, तो सिक्किम है। ये सब याद रखिएगा। पैंतीस के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? जो उत्तरी ध्रुव पर पहुंचा था उसका प्रथम व्यक्ति का नाम बताना है। उत्तरी ध्रुव पर ये आपको रॉबर्ट पियरी ने पहुंचा था, ये याद रखिएगा। ये हुआ आपका उत्तरी ध्रुव और ये हुआ दक्षिणी ध्रुव। तो उत्तरी ध्रुव पर रॉबर्ट पियरी ने सबसे पहले पहुंचा था। आगे देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है कि कागजी मुद्रा जारी करने वाला पहला देश कौन है? जो कागजी मुद्रा जारी किया था, ये कागज के रुपया या पुस्तक जारी करने वाला, ये जो पहला कागजी मुद्रा जारी करने वाला जो राज्य हो जाएगा, ये आपको देश पूछ रहा है, ये हो जाएगा चीन। चीन, ये याद रखिएगा, चीन बहुत सिविल सेवा भी चीन में ही सबसे पहले सर्वप्रथम शुरुआत की गई थी, ये सब भी क्वेश्चन पूछ देता है। सैंतीस का आंसर ए हो जाएगा। चीन जो है ये जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश है, ये याद रखिएगा। भारत का स्थान द्वितीय आता है जनसंख्या की दृष्टि से, और आपको क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का स्थान सातवें पर आता है। संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन है? संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति का नाम बताना है कौन है? संयुक्त राज्य अमेरिका के जो प्रथम राष्ट्रपति है ये जॉर्ज वाशिंगटन है, और यूएसए जो है संयुक्त राज्य अमेरिका का इसका राजधानी भी वाशिंगटन डीसी है, ये याद रखिएगा। तो संयुक्त राज्य अमेरिका के जो प्रथम राष्ट्रपति हुए थे ये जॉर्ज वाशिंगटन हुए थे, ये याद रखिएगा।
अब्राहम लिंकन जो है ये दास प्रथा के खत्म करने के लिए सबसे बड़ा योगदान इनका माना जाता है। उसी में इनका मृत्यु भी हुआ था और इन्होंने ही किया था कि जनता के लिए जनता को जनता से ये जो लोकतंत्र का परिभाषा दिया गया था इनके द्वारा अब्राहम, अब्राहम लिंकन द्वारा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि ब्रिटेन का प्रथम प्रधानमंत्री है। ब्रिटेन का प्रथम प्रधानमंत्री कौन है ये आपको बताना है, ये आपके सामने है ऑप्शन। तो देखिए ब्रिटेन का जो प्रथम प्रधानमंत्री होंगे ये रॉबर्ट वॉलपोल हो जाएंगे, रॉबर्ट वॉलपोल हो जाएंगे, ये याद रखिएगा। और देखिए जो आपको द्वितीय विश्व युद्ध हो रहा था तो उस समय तो चर्चिल थे ही प्रधानमंत्री, उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस तक जब हुआ था। उसके बाद सरकार एटली जो लेबर पार्टी का बना था, क्लेमेंट एटली का बना था आपको द्वितीय विश्व युद्ध बाद। क्वेश्चन नंबर आपको चालीस है कि संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश कौन है? संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश का आपको नाम बताना है, ठीक। तो ये संविधान निर्माण करने वाला लिखित, लिखित संविधान, ये याद रखिएगा, ये, ये देश का नाम है संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका। और विश्व के सबसे बड़ा लिखित संविधान या व्यापक या विस्तृत कुछ भी पूछ सकता है तो ये भारत का है, ठीक। ये सब आपको क्वेश्चन याद रखना है। तो ये चालीस क्वेश्चन था, कितने क्वेश्चन आपने सही किए जरूर बताइएगा ईमानदारी से, और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइए कितने क्वेश्चन सही किए हैं। और जो भी क्वेश्चन होता है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं आपको कराता हूँ, देखता हूँ कि आप कितने अच्छे तरीके से स्टडी प्लान फॉलो कर रहे हैं। बारह से एक, बारह से एक बजे के बीच में आपको स्टडी प्लान मिलता है, उसे जरूर देखा कीजिएगा और उसे फॉलो कीजिएगा, तभी आप अच्छे से टेस्ट लगा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।